नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल rarefacts में। दोस्तों आज हम बात करेंगे बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में अंतर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, घरों में ज़्यादातर बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का उपयोग होता है और आमतौर पर हम सभी इन दोनों को एक जैसा समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर दो अलग-अलग चीज़ें हैं और इन दोनों को इस्तेमाल करने का तरीका भी अलग-अलग है। इन दोनों के स्वाद में भी बहुत फ़र्क है, इसलिए अगर बेकिंग सोडा की जगह हम गलती से बेकिंग पाउडर का उपयोग करते हैं तो पूरी डिश ख़राब हो जाएगी। इन दोनों को इस प्रकार समझे कि बेकिंग सोडा को एक्टिवेट करने के लिए एसिडिक चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, जबकि बेकिंग पाउडर में पहले से ही एसिडिक यौगिक होता है। तो आइए जानते हैं इन दोनों में क्या अंतर है। पहले बात करते हैं बेकिंग सोडे की। इसका बेस क्षारीय किस्म का होता है, जिसमें अगर किसी भी प्रकार की एसिडिक चीज़ मिलाई जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है। ज़्यादातर इसका उपयोग उन रेसिपी में किया जाता है जिसमें एसिडिक यौगिक पहले से मौजूद होता है, जैसे कि मेपल सिरप, लेमन जूस इत्यादि। आमतौर पर इसका उपयोग इसलिए भी करते हैं क्योंकि यह काफ़ी सस्ता और शुद्ध होता है। हमको अगर कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए तो हम इसमें एसिडिक नेचर वाली चीज़ों का मिलावट करते हैं। इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है, जैसे मैदा से कोई डिश बनाते समय, घरों में कपड़े धोने में, टाइल्स चमकाने में, कुछ प्रकार की धातुएं जैसे सोना चांदी इत्यादि को भी चमकाने में इसका प्रयोग किया जाता है। कुछ क-, कई प्रकार की कोल्ड ड्रिंक्स बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं हम बेकिंग पाउडर की। सामान्यतः ये बेकिंग सोडे और एसिडिक चीज़ का ही मिश्रण होता है। इसका ज़्यादातर उपयोग बेकरी के आइटम में किया जाता है। इसमें मौजूद एसिडिक यौगिक तब तक एक दूसरे के साथ रासायनिक क्रिया नहीं करते जब तक कि इसमें किसी प्रकार का लिक्विड न मिलाया जाए। ऐसा करने पर जब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है तो बहुत छोटे-छोटे बुलबुले बनने लगते हैं, जिसके कारण डिश का साइज बढ़ जाता है और वह फूल जाती है। इसका उपयोग जैसे केक बनाने में, मफिन्स बनाने में, बेकरी आइटम्स में इसका उपयोग किया जाता है। अब जानते हैं कि ये दोनों एक्चुअल में अलग-अलग कैसे हैं। दोस्तों बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का उपयोग अगर रासायनिक स्तर पर देखें तो ये दोनों काफ़ी अलग-अलग होते हैं। बेकिंग सोडा एक अम्लीय यौगिक होता है जो किसी भी एसिडिक पदार्थ के साथ घुलने पर प्रतिक्रिया करता है, जैसे सिरका, छाछ, नींबू का रस और दही इत्यादि। जबकि बेकिंग पाउडर एक प्रकार का ऐसा मिश्रण होता है जिसमें बेकिंग सोडे के साथ-साथ अन्य अम्लीय तत्व भी मौजूद होते हैं जो इसे सूखा और भुरभुरा बनाने में सहायक है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आई होप आप बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में अंतर समझ गए होंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।